Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे kurkure, जो कि घर में बनाएंगे। और आजकल बच्चे और बड़े सभी घर में हैं, लेकिन बच्चे घर में रहते रहते ऊब गए हैं और कुछ उनको चटपटा चाहिए खाने के लिए, और बाहर का ला नहीं सकते, डर लगा हुआ रहता है बाहर जाने में। और घर का अगर खाएंगे तो हाइजीनिक रहेगा और घर का बना हुआ सबसे अच्छा होता है। तो आज इसको बनाएंगे बहुत ही इजी तरीके से, जो घर के सामानों से ही बनाएंगे, बाहर से कुछ लाने का कोई ज़रूरत नहीं। तो उसके लिए मैंने एक कढ़ाई ले लिया है, मैं जिस कढ़ाई में बनाऊंगी ना उसी में मैं बनाना मिक्स करना बता रही हूँ। तो मैं एक कप मैंने ले लिया है चावल का आटा। तो अगर चावल का आटा आपके पास नहीं है तो आप चावल को ग्राइंड कर सकते हैं घर में। और मैंने ले लिया वन फोर्थ कप बेसन। बेसन नहीं है तो आप दाल को पीस लीजिए। और ले लेंगे गेहूं का आटा। गेहूं का आटा लेंगे टू टेबल स्पून, यानी दो बड़े चम्मच से, तो एक चम्मच मैंने डाला है, अभी एक चम्मच और डाल दिया। आप इसके बदले मैदा भी डाल सकते हैं, लेकिन गेहूं डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दो चुटकी डाल दिया मैंने खाने वाला सोडा, यानी बेकिंग सोडा, हाफ टी स्पून डाल दिया नमक, और एक कप अभी पानी डालेंगे इसमें। तो इसको इस तरह से मिक्स करेंगे एक कप डाल करके। अभी मैं और डालूंगी पानी, तो पूरा कप मैं डाल देती हूँ इसमें और इसको मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल इजी तरीके से बताऊंगी फ्रेंड्स। एक कप और डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। तो इसको मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कितना पानी और डाल सकते हैं। तो लगभग इसमें तीन कप पानी लगेगा फ्रेंड्स। तो देखिए ये मिक्स हो गया है, थोड़ा सा और इसको मिक्स कर लेती हूँ। अब इसमें एक कप पानी और डाल देंगे, क्योंकि पकेगा तो ये गाढ़ा जल्दी हो जाएगा। यानी तीन कप, एक कप चावल का आटा में तीन कप मैंने पानी डाला है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जब तक कि इसमें कोई लम्स ना हो, ऐसा मिक्स करेंगे। तो देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है, यानी इसमें कोई भी लम्स नहीं है। अब इसको पकाने के लिए ले चलेंगे, यानी पकाने के प्रोसेस में ले जाएंगे। तब इसको मैं गैस पे रख लेती हूँ। देखिए हो चुका है मिक्स। अब इसको गैस पे रख देती हूँ। तो मैंने गैस पे रख दिया है, अब इसको चलाते जाएंगे। नहीं चलाएंगे ना तो आपका जो ये चावल का आटा और ये सब है जो बैठ जाएगा और अच्छी तरह से पक नहीं पाएगा। तो आप लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको चलाते हुए पकाएंगे। तो इस तरह से चलाते हुए इसको पकाएंगे। तो देखिए ये गाढ़ा हो चुका है फ्रेंड्स। तो अभी भी इसको चला करके पकाएंगे। इस स्पैचुला से ना थोड़ा सा चलाने में दिक्कत हो रहा है। अब इसको इसमें डाल देंगे एक चम्मच, बड़ा चम्मच से घी। आप घी नहीं डालना चाहते तो तेल भी डाल सकते हैं, ताकि ये जो, जो kurkure है ना बहुत ही कुरकुरा बने, क्रिस्पी बने। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच डाल दिया है बड़ा चम्मच से घी। कोई ज़रूरी नहीं फ्रेंड्स कि इसमें घी ही डालना है, आप तेल डाल सकते हैं। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए, चलाते हुए मिक्स कर लेंगे।
तो ये मिक्स हो चुका है। अब इसको क्या करेंगे ना, कवर कर देंगे। कवर करने से क्या होगा ना, अच्छी तरह से पक जाएगा स्टीम से और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसका दम धो धीमा कर देंगे। तो देखिए मैंने फाइव मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब इसको हटाएंगे तो देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसको ठंडा कर लेंगे। तो ठंडा करने के बाद इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लोर। दो चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर डाला। अगर कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप मैदा डाल सकते हैं। तो जो घर में सामान है ना फ्रेंड्स, उसी से आप घर ये kurkure बना सकते हैं। कोई भी बाहर से सामान लाने का ज़रूरत नहीं है। और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए बिल्कुल, ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए सारा कॉर्नफ्लोर। तो देखिए ये मिक्स हो चुका है। अगर आपको हाथ में लग रहा है तो थोड़ा सा तेल लगा लीजिए हाथ में। अब इसको मैंने ठंडा अच्छी तरह से कर लिया है और उसके बाद हाथ में तेल लगा लिया है। छोटा सा आटा का टुकड़ा लेंगे और इसको गोल कर लेंगे पहले और उसके बाद इसको हाथ पे इस तरह से लंबा करेंगे। तो देखिए ये kurkure बन चुका है। तो इस एक मैंने बना लिया, अब दूसरा भी मैं बना करके बता देती हूँ। इस तरह से हाथ पे दबाते हुए इसको लंबा कर लेंगे। तो देखिए मैंने चार इस तरह से देखिए वो जो बन रहा है ना उस तरह से टेढ़ा मेढ़ा। तो अब मैं हाफ आटा का kurkure बना लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने एक प्लेट में, बड़ा प्लेट में बनाया, एक छोटा में। तो मैं नज़दीक करके दिखा देती हूँ। इसको देख सकते हैं कितना अच्छा बना है। अब इसको तलने के प्रोसेस में चलते हैं। तो मैंने गैस पे तेल गर्म होने के लिए पहले से रख दिया था। अब इसमें kurkure को तलने के लिए डाल देते हैं। और इसका जो फ्लेम है ना फ्रेंड्स, मीडियम फ्लेम है। तो मैंने गैस को, तेल को गर्म कर लिया था, उसके बाद फ्लेम को मीडियम पे कर दिया है। अब इसके बाद क्या करेंगे ना, थोड़ा सा इसको फ्राई होने देंगे, उसके बाद इसको चलाएंगे। अगर पहले चलाएंगे तो आपका जो kurkure ना टूट जाएगा, सॉफ्ट रहने के कारण ये टूट जाएगा। अब इसको फ्राई होने देंगे मीडियम फ्लेम पे ही। तो देख सकते हैं फ्रेंड बिल्कुल फ्राई होकर के ऊपर आ चुका है। अब इसको एक बार चला लेंगे, यानी जो नीचे है नीचे का ऊपर कर देंगे और ऊपर वाला नीचे कर देंगे, यानी पलट लेंगे इसको। जो चिपक चुका है ना उसको इस तरह से हटा लेंगे। तो देख सकते हैं बिल्कुल ये फ्राई हो चुका है। मैं बीच बीच में दो तीन बार और चलाया था मैंने। तो इस तरह से फ्राई करने के बाद इसको निकाल लेंगे। तो देखिए एक बार मैं चला देती हूँ और फिर से, ताकि अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाए। तो देखिए ये हो चुका, अब इसको निकाल लेंगे। तो मैं इस तरह से छन्नी पे निकाल लेती हूँ ताकि एक्स्ट्रा तेल इसी में गिर जाए। और इस तरह से kurkure बनाएंगे ना तो घर में बहुत ही सब लोग खुश होंगे। अब दूसरा जो और जो बाकी बचा है ना इसी तरीके से मैं फ्राई कर लेती हूँ। तो दूसरा बैच भी मैं डाल देती हूँ इसी तरीके, सेम तरीके से मैं इसको डाल करके फ्राई कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स इसको उलट पलट के मैंने सेम तरीके से फ्राई किया है। अब इसको निकाल लेंगे।
तो सेम तरीके से मैं बाकी बचे kurkure को आधा जो मैंने बना करके रखा उसको फ्राई कर लिया है। तो देख सकते हैं अब इस तरह से इसमें क्या करें, मसाले कुछ डालेंगे क्योंकि इसको चटपटा चाहिए, तीखा। तो हाफ टी स्पून डाल देंगे मिर्ची का पाउडर और भुना जीरा मसाला, यानी जो भुना हुआ जीरा का पाउडर, और हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा चाट मसाला, वन फोर टी स्पून काला नमक और वन फोर टी स्पून से थोड़ा सा कम वाइट नमक, हाफ टी स्पून डाल देंगे पिसा हुआ चीनी, उससे खट्टा मीठा चटपटा टेस्ट आएगा। अब इसको इस तरह से मिक्स कीजिए या तो हाथ से मिक्स कर लीजिए। तो देखिए मैं हाथ से थोड़ा सा मिक्स करके भी दिखा देती हूँ। देखिए थोड़ा सा छोटा है बर्तन है फ्रेंड्स, तो मैं इसमें इस बॉल में पलट लेती हूँ और उसके बाद हाथ से इसको मिक्स कर लेंगे। तो जो बाकी बचा मसाला उसको भी ले लेते हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। आप विश्वास नहीं करेंगे फ्रेंड्स कि इतना इजी तरीके से kurkure बन सकता है, बहुत ही टेस्टी। तो मैंने दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है। खट्टा मीठा चटपटा kurkure बिल्कुल तैयार है। आप इसको खाएंगे ना तो बिल्कुल खाते ही रह जाएंगे, इतना टेस्टी बना है ये। तो आप इस तरह से kurkure बनाइए। मैं एक तोड़ करके दिखा देती हूँ कि कितना क्रिस्पी बना है। तो देखिए फ्रेंड्स, लग रहा है ना kurkure जैसा। तो मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल कुरकुरा बना है। और ये इस तरह से इजी तरीके से घर में बनाइए, बिल्कुल हाइजीनिक और कोई भी बाहर से लाने का झंझट नहीं, घर में सामान से बन जाएगा। अगर चावल का आटा नहीं है तो आप चावल का आटा ग्राइंड कर लीजिए घर में ही। अगर बेसन नहीं है तो बेसन को भी ग्राइंड कर सकते हैं घर में। और इस तरह से kurkure बनाइए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिए फ्रेंड्स, बिल्कुल आप भूल गए हैं। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए अगर आप नए हो तो, और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।